भारत की पाँच सबसे महँगी कारें और उनके मालिक mukesh ambani से वीएस रेड्डी तक भारत अपनी सस्ती और ईंधन कुशल कारों के लिए जाना जाता है, क्योंकि अधिकांश आबादी इतनी अच्छी तरह से नहीं है। हालाँकि देश में अभी भी कई बिजनेस टाइकून और मशहूर हस्तियाँ हैं जिनके पास कुछ सबसे महँगी और एक्सक्लूसिव गाड़ियाँ हैं। यदि आप कोई हैं जो आश्चर्य करते हैं कि भारत में सबसे महँगे वाहन कौन से हैं और उनके मालिक कौन हैं, तो आप सही जगह पर पहुँचे हैं। निम्नलिखित भारत में सबसे महँगी कारों और उनके मालिकों की सूची है। बेंटले मुल्सान शताब्दी संस्करण आईडब्ल्यूबी चौदह करोड़ रुपए। वीएस रेड्डी भारत की पाँच सबसे महँगी कारें और उनके मालिक mukesh ambani से वीएस रेड्डी तक वर्तमान में भारत में सबसे महँगा वाहन Bentley Mulsanne EWB centenary edition है। इस सुपर लग्जरी सेडान के मालिक वीएस रेड्डी हैं, जो भारत में सबसे बड़ी चिकित्सा पोषण निर्माण कंपनियों में से एक ब्रिटिश बायोलॉजिकल्स के प्रबंध निदेशक हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक बेंगलुरु में डिलीवरी के वक्त इस कार की कीमत उन्हें करीब चौदह करोड़ रुपए पड़ी थी। यह model British luxury automaker Bentley की सौवीं वर्षगांठ मनाने के लिए बनाया गया एक अत्यंत सीमित संस्करण है। ब्रांड द्वारा पूरे विश्व के लिए अब तक केवल सौ उदाहरण बनाए गए हैं। यह लग्जरी लैंड याच 6.75 लीटर V8 engine द्वारा संचालित है, जो 506 हॉर्स पावर और बीइंग विन एन मिक्स का टार्क पैदा करने में सक्षम है। ये 8 स्पीड ZF ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आती है और 0 वन ज़ीरो किमी घंटा से त्वरण केवल 5.5 सेकंड में होता है। ये दो सौ छियालीस किमी घंटा की शीर्ष गति तक पहुँच सकता है। Rolls Royce Phantom series weights EWB तेरी पौन पाँच करोड़ रुपए। mukesh ambani, भारत की पाँच सबसे महँगी कारें और उनके मालिक mukesh ambani से वीएस रेड्डी तक। क्या आपने वास्तव में सोचा था कि भारत की सबसे महँगी कारों की सूची में अंबानी परिवार छूट जाएगा? बिल्कुल नहीं। वास्तव में वे इस सूची में दो कारों के मालिक हैं। Rolls Royce Phantom series weight extended wheel base EWB परिवार के नवीनतम अधिग्रहणों में से एक है। मुंबई में ऑन रोड वाहन का बेस प्राइस 13.5 करोड़ रुपए है। हालाँकि यह बिना किसी अनुकूलन विकल्प के कीमत है और हम सभी जानते हैं कि रोल्स रॉयस अपने अनुकूलित उत्पादों के लिए जानी जाती है। तो हम सुरक्षित रूप से कह सकते हैं कि अंबानी के गैरेज में कार की कीमत 13.5 करोड़ रुपए से अधिक है, लेकिन तर्क के लिए यह अभी शीर्ष स्थान नहीं ले सकती है। विशाल Rolls Royce series one EWB को पावर देने वाला 6.75 लीटर twin turbo charged V12 engine है, जो अधिकतम 513 bhp और 900 Nm उत्पन्न करता है। टॉर्क 1700 आरपीएम पर चरम पर है और यह 8 speed satellite attached transmission system के माध्यम से पहियों को पावर ट्रांसफर करता है। ये गाड़ी 0 100 किमी घंटे मात्र 5.4 सेकंड में पहुँच सकती है। गौरतलब है कि यह परिवार के स्वामित्व वाली एकमात्र फैंटम या रोल्स रॉयस नहीं है।
उनके गैराज में एक और फैंटम है और कुछ और कलिनन्स, गोस्ट्स और दूसरी महँगी रोल्स रॉयस गाड़ियाँ हैं। मैकलेरन सार sixty five L T Spider, बारह करोड़ रुपये, नासिर खान। भारत की पाँच सबसे महँगी कारें और उनके मालिक mukesh ambani से वीएस रेड्डी तक इस सूची में अगला देश का इकलौता मैकलेरन 765 एलटी स्पाइडर है, जिसकी कीमत लगभग 12 करोड़ रुपए है। इस बेहद महँगी सुपरकार के मालिक हैदराबाद के एक व्यवसायी नसीर खान हैं, जिनके पास लग्जरी और स्पोर्ट्स कारों का एक बड़ा संग्रह है। स्पॉइलर अलर्ट, इस लिस्ट की अगली कार भी उन्हीं की है। उसके मैकलेरन 765 LT स्पाइडर की बात करें तो यह दुनिया भर में केवल सात सौ इकाइयों तक सीमित है, जो इसे भारत में किसी भी अन्य सुपरकार से अधिक विशिष्ट बनाता है। McLaren 765 LT Spider 4.0 litre twin turbocharged V8 petrol engine द्वारा संचालित है, जो 765 PS और 800 Nm का पीक टॉर्क पैदा करता है। इसे सेवन स्पीड अनुक्रमिक गियरबॉक्स के साथ जोड़ा गया है और सारी शक्ति पीछे के पहियों को भेजी जाती है। मर्सिडीज एस सिक्स हंड्रेड गार्ड, दस करोड़ रुपए, mukesh ambani. भारत की पाँच सबसे महँगी कारें और उनके मालिक। mukesh ambani से वी एस रेड्डी तक, जैसा कि ऊपर बताया गया है, ये सूची में अंबानी की दूसरी कार है। ये एक मर्सिडीज एस सिक्स हंड्रेड गार्ड है और यह एक विशेष ओआंडर वाहन है जिसकी कीमत 10 करोड़ रुपए से अधिक है। कार का उपयोग पूरी तरह से परिवार के मुखिया और भारत के सबसे अमीर आदमी mukesh ambani करते हैं। यह दुनिया की सबसे सुरक्षित कारों में से एक है। इसके अंदर बैठे लोगों को किसी भी तरह के हमले से बचाने के लिए पूरी तरह से बख्तरबंद है। एस गार्ड we are ten स्तर की सुरक्षा के साथ आता है और दो मीटर की दूरी से 15 किलोग्राम टीएनटी का सामना कर सकता है। अंडरबॉडी और बेस स्ट्रक्चर को मजबूत किया गया है और बॉडी शेल को मजबूती देने के लिए विशेष स्टील से बने पूरे वाहन के साथ प्रबलित स्टील से बना है। कार स्टील कोर की गोलियों को सीधे उस पर दागे जाने का सामना कर सकती है। यह एक twin turbocharged 6.0 litre V12 engine द्वारा संचालित है, जो 506 BHP की अधिकतम शक्ति और 850 एनएम का पीक टॉर्क आउटपुट देने में सक्षम है, जो सेवन स्पीड गियरबॉक्स से जुड़ा है और दो मीटर की दूरी से 15 किलोग्राम टीएनटी का सामना कर सकता है। अंडरबॉडी और बेस स्ट्रक्चर को मजबूत किया गया है और बॉडी शेल को मजबूती देने के लिए विशेष स्टील से बने पूरे वाहन के साथ प्रबलित स्टील से बना है। कार स्टील कोर की गोलियों को सीधे उस पर दागे जाने का सामना कर सकती है। यह एक twin turbocharged 6.0 litre V12 engine द्वारा संचालित है, जो 533 bhp की अधिकतम शक्ति और 850 Nm का पीक टॉर्क आउटपुट देने में सक्षम है, जो सेवन स्पीड गियरबॉक्स से जुड़ा है। अगर आपको ऐसे वीडियो पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।